आज बनाएंगे diwali special मीठे खस्ता शकरपारे। आप एक बार बना ले, दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते और बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए इसकी वीडियो को स्टार्ट कर दें। जितना भी आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप मेजरमेंट कर लें। यहाँ पर मैं दो कप मैदे से इसको बनाकर तैयार कर रही हूँ। वन चौथाई एक कप से थोड़ा सा कम हमने यहाँ पर सूजी लिया है। तीन चम्मच जितनी सूजी ली है, वन पिंच नमक ऐड किया है। तीन चम्मच जितना यहाँ पर हम घी ऐड कर रहे हैं, इससे ज़्यादा घी भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आधा कप हमें शक्कर लेना है, शक्कर को हम पीस लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो यह जो घी हमने डाला है मोइन के लिए, उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़े कम घी का इस्तेमाल किया है, तो आप चाहें तो इसमें एक से दो चम्मच जितना घी और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर घी को हमने मैदे में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब जो शक्कर हमने पीसी थी वो ऐड कर देंगे। अगर आपके पास पहले से ही शक्कर पीसी हुई रखी है तो आप वो ऐड कर सकते हैं। शक्कर डाल के पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर इसका हमें डो लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम पानी से डो लगाएंगे। आप चाहें तो इसका डो यहाँ पर दूध से भी लगा सकते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट सा डो हमें बनाकर तैयार करना है। तो इस तरह से इसको इकट्ठा करते हुए हम डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर डो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो इस डो को लगाने में यहाँ पर हमारा आधा कप पानी लगा है। तो इसको यहाँ पर दस मिनट का रेस्ट देंगे। तो इसको आप दस से पंद्रह मिनट का ज़रूर से रेस्ट दें। मैंने इसको यहाँ पर दस ही मिनट का रेस्ट दिया है। अब इसको यहाँ पर एक बार और इस तरह से मसलते हुए दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। एक पेड़े की यहाँ पर हम रोटी बेल कर तैयार कर लेंगे। एक पेड़े को यहाँ पर ढक कर रख देंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पर सूखा मैदा लेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड कर देंगे। इससे रोटी बेल कर तैयार कर लेंगे इस तरह से। तो इसकी यहाँ पर एक मोटी रोटी बेल कर हमें तैयार करना है। तो इस तरह से हमने रोटी बेल ली है। तो यहाँ पर इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। इसमें कुछ भी लगाना नहीं है हमें, घी या ऑयल। इससे जो शकरपारे हैं उनमें काफ़ी अच्छे से लेयर आएगी और काफ़ी खस्ता बनकर तैयार होंगे। तो इस तरह से हमने इसको शेप में, जिस तरह से हम पराठा बनाते हैं चौकोर वाला, उस तरह से इसको फोल्ड करना है। अब इसमें वापस से थोड़ा सा सूखा मैदा स्प्रिंकल करके इसकी यहाँ पर रोटी बेलकर तैयार कर लेना है स्क्वायर शेप में। तो इस तरह से इसकी मोटी ही रोटी रखना है हमें, जिससे जो शकरपारे हमारे खस्ता बनकर तैयार होंगे। तो आप देख सकते हैं इतनी थिकनेस हमें रखना है। तो अब इसको यहाँ पर छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। शकरपारे आप छोटे बड़े जिस हिसाब से बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इनको कट कर लें यहाँ पर। तो इन शक्करपारों को हम कट कर लेंगे। आपको लगता है थोड़ी सी किनौर निकालने की ज़रूरत है तो इस तरह से आप हल्की सी इनकी किनौर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी इनकी किनौर निकाल दी। इस तरह से इनको वापस से इस तरह से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से लिए रहे हैं हमारे शकरपारे में। इसी तरह से हम सारे ही शकरपारे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इन फेस्टिवल सीजन आप एक बार इस तरीके से इन मीठे शक्करपारों को ज़रूर से बनाएं। तो यहाँ पर हमने दोनों बैच को यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से लेयर बनी है। तो यहाँ पर पहला बैच हम फ्राई कर लेंगे, दूसरे बैच को यहाँ पर कपड़े से कवर करके रख देंगे। तो यहाँ पर ऑयल आपको यहाँ पर हल्का गर्म ही लेना है, ज़्यादा तेज़ गर्म ऑयल में हमें इसे बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो यहाँ पर एक बैच में जितने फ्राई होंगे उतने ऐड कर देंगे। इस तरह से कढ़ाई को हल्का सा हिला देंगे। स्टार्टिंग में इनको टच बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट और खस्ता बनकर तैयार होते हैं। तो दो मिनट तक हमें इन्हें बिल्कुल भी हिलाना नहीं है। दो मिनट के बाद ही इनमें करछी लगाएंगे हम। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट के बाद इनको यहाँ पर पलट देंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इनमें लेयर बनी है। अगर आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो यहाँ पर चार मिनट के लिए हमें पहले इनको लो फ्लेम पे फ्राई करना है, फिर एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर देना है जिससे इन पर कलर अच्छा सा आ जाए। उसके बाद वापस एक मिनट के लिए गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। इसी तरह से छः से सात मिनट लग जाएंगे इनको फ्राई करते हुए। तो इन पे कलर आने तक इसी तरह से अलटते पलटते इनको फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हल्का हल्का कलर आ चुका है, थोड़ा सा कलर और आने देंगे इन पर। तो इसी तरह से इनको अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर शक्कर पारों पे अच्छा सा कलर आ चुका है। तो अब शक्कर पारों को यहाँ पर निकाल लेंगे हम। बहुत ही खस्ता एकदम मुंह में घुल जाने वाले शकरपारे हमारे बनकर तैयार हुए हैं। एक बार आप इसी तरीके से शकरपारे बनाएं, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर शक्कर पारों को हम निकाल लेंगे और बचे हुए शक्कर पारों को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो स्टार्टिंग का बैच जब हम फ्राई करते हैं तो ऑयल काफ़ी गर्म हो जाता है, तो मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब यहाँ पर डेढ़ मिनट के बाद मैं इस ऑयल में यहाँ पर शकरपारे ऐड करूँगी, क्योंकि स्टार्टिंग का बैच जब हम फ्राई करते हैं तो ऑयल काफ़ी गर्म हो जाता है। तो इसी तरह से हम सारे शक्करपारों को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे सारे शकरपारे कंप्लीट है। दो कप मैदा में हमारे इतने सारे शकरपारे बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से खस्ता शकरपारे हमारे बने हैं। इनकी लेयर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से इनमें लेयर बनी है। इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम खस्ता शकरपारे बनकर तैयार हुए हैं। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए thank you so much. आज बनाएंगे खस्ता नमक पारे। आप एक बार बना ले, दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। इनको आप यहाँ पर टी टाइम स्नैक्स से भी ले सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स से भी ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप जितना भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से मेजरमेंट कर लें। तो यहाँ पर मैं दो कप मैदे से इसको बना रही हूँ। तो दो कप हमने मैदा लिया, आधा चम्मच अजवाइन लिया, इस तरह से हाथों से क्रश करके इसमें ऐड कर देंगे। स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे, आधा चम्मच ही काली मिर्ची का कुटा हुआ पाउडर ऐड कर देंगे, दो चम्मच यहाँ पर कुकिंग ऑयल ऐड करना है। आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। तो ज़्यादा ऑयल हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। और वन चौथाई कप हमने यहाँ पर ये बारीक वाली सूजी ली है, इससे काफ़ी अच्छे से खस्ता नमक पारे हमारे बनकर तैयार होंगे। अब यहाँ पर हमें इसका एक डो लगाकर तैयार कर लेना है।
तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक इसका यहाँ पर हमें नॉर्मल सा डो लगाकर तैयार करना है। ज़्यादा सख्त डो भी हमें इसका बिल्कुल भी नहीं रखना है और ना ही नरम डो रखना है इसका। तो मीडियम साइज़ का डो हमें रखना है। तो यहाँ पर देखिए डो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो इसको यहाँ पर 10 मिनट का रेस्ट देंगे। एक कप पानी लिया था जिसमें यहाँ पर वन चौथाई कप जितना पानी बचा है, वन थर्ड कप पानी लगा है। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, डो हमारा यहाँ पर अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसको यहाँ पर दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो आप चाहें तो एक ही बार में इसकी बड़ी सारी रोटी बेलकर इन नमक पारों को बना सकते हैं। तो यहाँ पर दो भागों में इसको डिवाइड करने के बाद इस तरह से पेड़ा बना के थोड़ा थोड़ा इसमें मैदा स्प्रिंकल कर लेंगे इस तरह से, ताकि रोटी बेलने में आसानी होगी। तो यहाँ पर एक इसकी बड़ी सी रोटी बेलकर हमें तैयार कर लेना है। ज़्यादा पतला या मोटा हमें इसे बिल्कुल भी नहीं रखना है। अब यहाँ पर इस तरह से इसको कट कर लेंगे पिज़्ज़ा कटर से। इस तरह का कटर आपके पास नहीं है तो कुछ चाकू से भी आप इसको कट कर सकते हैं। तो देखिए हमने एक साइड से इसको कट कर लिया, अब दूसरी साइड से इस तरीके से इसको कट कर लेंगे। तो आप छोटे बड़े नमक पारे यहाँ पर बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये साइज़ रखी है नमक पारों की। तो इन नमक पारों को भी यहाँ पर प्लेट में निकाल लेंगे। हमने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पर एक बैच हमारा फ्राई होगा, जब तक जो बचा हुआ डो है उसके भी मैं यहाँ पर नमक पारे बनाकर तैयार कर लूँगी। तो पहले हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑयल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करना है हमें। तो एक बैच में इस तरह से जितने भी फ्राई होंगे उतने ऐड कर देंगे। स्टार्टिंग में इनको टच बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये जैसे जैसे फ्राई होने लगेंगे ये अपने आप से ऊपर आने लगेंगे इस तरह से। तो इन नमक पारों को यहाँ पर पूरे टाइम हमें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। एक मिनट के बाद इनको यहाँ पर पलट देंगे। इसी तरह से इनको अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। अगर आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो इस तरह से इनको अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी एकदम मज़ेदार से नमक पारे हमारे बनकर तैयार होते हैं। इस तरह से आप चाहें तो इनको गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए नमक पारे पे अच्छा सा कलर आ चुका है। नमक पारे को भी यहाँ पर हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर एक बैच को फ्राई होने में चार मिनट लगे हैं। तो बचे हुए डोसे भी हमने यहाँ पर नमक पारे बनाकर तैयार कर लिए हैं, तो उनको भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर इसी तरह से दूसरे बैच को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए हमारे सारे नमक पारे बनकर तैयार हो चुके हैं। दो कप मैदा में हमारे यहाँ पर इतने सारे नमक पारे बनकर तैयार हुए हैं। बहुत ही क्रिस्पी एकदम खस्ता नमक पारे बने हैं। एक बार बनाए दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। मैं इनको आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो आज की वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए thank you so much. आज बनाएंगे मीठे शकरपारे बहुत ही आसान और इजी तरीके से। तो चलिए इसकी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा वॉच करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करें। तो यहाँ पर आप जितना भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से मेजरमेंट कर ले। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप मैदे से इसको बनाकर तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप मैदा ऐड कर दिया है बाउल में। अब इसमें यहाँ पर वन पिंच जितना नमक ऐड कर देंगे और दो चम्मच जितना यहाँ पर घी ऐड कर रहे हैं इसमें मोइन के लिए। और वन चौथाई चम्मच यहाँ पर हमें बेकिंग पाउडर ऐड करना है, जो केक और कुकीज़ में ऐड होता है वो। उससे जो है हमारे शकरपारे एकदम खस्ता बनकर तैयार होंगे। सारी चीज़ों को मैदे में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। तो अब यहाँ पर हमें डो लगाकर तैयार करना है। तो इसका यहाँ पर हमें एक सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। तो डो यहाँ पर हमारा कंप्लीट है, इसको 10 मिनट का रेस्ट देंगे। तो 10 मिनट के लिए इसे यहाँ पर कवर करके रख देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर डो को 10 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसकी यहाँ पर रोटी बेलकर तैयार करेंगे, जिससे हम यहाँ पर शकरपारे बनाकर तैयार करेंगे। तो हम एक ही बार में पूरे शकरपारे बना लेंगे इस तरह से। बड़ी रोटी बेलकर आप चाहें तो यहाँ पर छोटी छोटी रोटी बेलकर भी इनके शकरपारे बना सकते हैं। तो इसमें थोड़ा थोड़ा मैदा स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से, इसकी रोटी बेल लेंगे। तो रोटी हमें यहाँ पर ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। तो बीच बीच में आप इसके यहाँ पर थोड़ा सा हल्का हल्का मैदा डस्ट करते हुए इसकी रोटी बेलकर तैयार करनी है। तो रोटी हमने यहाँ पर बेलकर तैयार कर ली है। तो आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, इतना मोटा हमें इसे रखना है। तो राइट साइड की यहाँ पर हम इसकी कॉर्नर निकाल देंगे, क्योंकि हम इसको स्क्वायर शेप में कट कर रहे हैं। तो इस तरह से कट कर देंगे इसको। और यहाँ पर आप जिस भी साइज़ में आपको शकरपारे चाहिए उस साइज़ में आप इन शकरपारों को कट कर सकते हैं, छोटे या बड़े। तो राइट साइड की कॉर्नर को हमने निकाल दिया है। अब यहाँ पर इस तरह से शकरपारों को कट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार और खस्ता शकरपारे हमारे बनकर तैयार होते हैं ये। तो यहाँ पर हमने सारे शकरपारों को कट कर लिया है। अब इनको यहाँ पर प्लेट में निकाल लेंगे। तो ऑयल भी हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो शकरपारे हमने यहाँ पर सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलते हैं इनको फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर इन्हें लो फ्लेम पे फ्राई करना है हमें, और ऑयल को हमें यहाँ पर लो फ्लेम पे ही गर्म करना है। ज़्यादा तेज़ गर्म ऑयल हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए।
तो एक बैच में जितने फ्राई होंगे उतने हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इनको स्टार्टिंग में बिल्कुल भी नहीं पलटेंगे, ये खुद से देखिए आप ऊपर आने लगे हैं शकरपारे। जैसे जैसे फ्राई होंगे ऊपर आने लग जाएंगे। तो एक से डेढ़ मिनट के बाद इन शक्करपारों को यहाँ पर पलटेंगे। तो यहाँ पर डेढ़ मिनट हो चुका है, आप शक्करपारों को पलट देंगे। इसी तरह से अलटते पलटते इनको फ्राई कर लेंगे। इन पे ज़्यादा कलर हमें बिल्कुल भी नहीं लाना है क्योंकि हम इन्हें चाशनी वाले बनाकर तैयार करेंगे। तो इन्हें यहाँ पर लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है हमें। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारे शकरपारे फ्राई हो चुके हैं यहाँ पर। तो एक बैच को फ्राई होने में यहाँ पर पाँच से छः मिनट लग जाएंगे। तो इसी तरह से हम बचे हुए शक्करपारों को भी फ्राई कर लेंगे। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। तो एक बैच के शकरपारे हमारे यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑयल हमने सारा ही निकाल दिया है इनका, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसमें लेयर बनी है। तो इसी तरह से बाकी शकरपारे को फ्राई कर लेंगे। तो शकरपारे यहाँ पर हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इनकी हमें यहाँ पर चाशनी बनानी है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से लेयर बनी है हमारे शक्करपारों में। तो अब हमने यहाँ पर डेढ़ कप मैदा लिया था, उसके लिए यहाँ पर हमें एक कप शक्कर लेना है और आधा कप पानी लेना है। तो यहाँ पर चीनी को मेल्ट होने देंगे पहले अच्छे से। तो इन शक्करपारों में हमें एक तार की चाशनी चाहिए। तो यहाँ पर चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और चाशनी को भी पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का तार बना है, थोड़ा तार और बनने देंगे इसमें। तो यहाँ पर हमारी चाशनी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें शकरपारे ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को हमें चालू ही रखना है। डेढ़ से दो मिनट तक इसी तरह से इनको चाशनी में डाल के पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अगर आप इन पे शक्कर की जो कोटिंग अगर ज़्यादा करना चाहते हैं तो फिर आप डेढ़ कप शक्कर ले लें। मैंने इसमें कम कोटिंग करी है शक्कर के ऊपर से। तो इस तरह से आप गैस को हम बंद कर देंगे। जैसे जैसे ठंडे होंगे इस तरह से इन पे यहाँ पर शक्कर अच्छे से चढ़ जाएगी। तो गैस बंद करने के बाद इनको इस तरह से चला देंगे। तो देखिए यहाँ पर इन पे शक्कर अच्छे से चढ़ चुकी है। तो इस तरह से काफ़ी गर्म है इस टाइम पे। अब इनको यहाँ पर प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं सब पे शक्कर अच्छे से चढ़ चुकी है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही कम शक्कर का इस्तेमाल किया है, मतलब एक कप का। अगर आप ज़्यादा इस पर अच्छे से कोटिंग करना चाहते हैं शक्कर की तो यहाँ पर डेढ़ कप आप शक्कर ले लें। ऊपर से थोड़ा सा यहाँ पर नारियल का बूरा ऐड कर देंगे इस तरह से। ऊपर से एकदम कड़क, अंदर से एकदम सख्त और जालीदार हमारे शकरपारे बनकर तैयार हुए। क्योंकि ऊपर यहाँ पर इसमें चीनी की कोटिंग है तो ऊपर से थोड़े से कड़क हैं ये, बाकी अंदर से एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनकर तैयार हुए हैं। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से करें। Thank you so much.